Hello dear students, once again welcome back to our channel GyanLab. So हम अब बढ़ चुके हैं आपके excretion and osmoregulation के नेक्स्ट टॉपिक की तरफ, that is concentration of urine. हमने last time composition of urine के बारे में पढ़ा था। तो कॉम्पोजिशन ऑफ यूरिन के बारे में हमने क्या देखा था कि हमारे यूरिन में फाइनल प्रोडक्ट्स क्या क्या होते हैं। ये देखो यहाँ पे हमारे मतलब एक्चुअल, uh, concentration of urine तो हमको आज पता चलेगा, पर हमने एक चीज़ जो पढ़ी थी वो थी ये कि यूरिन, uh, बनने से पहले बहुत सारी चीज़ें रीअब्जॉर्ब हो जाती हैं और कौन सी कौन सी चीज़ें रीअब्जॉर्ब हो जाती है वो याद रखना बहुत ज़रूरी है। Sodium, amino acid and glucose, ये तीन चीज़ें रीअब्जॉर्ब हो जाती हैं। And PCT is known as the site जहाँ पे मैक्सिमम रीअब्जॉर्प्शन होता है, ये आपको बिल्कुल नहीं भूलना है। और इसमें से और एक चीज़ जो हर साल नीट में पूछी जाती है और वो है ये कि सोडियम रीअब्जॉर्प्शन कैसा प्रोसेस है। ये एक एक्टिव प्रोसेस है, यानी कि सोडियम को रीअब्जॉर्ब करने के लिए बहुत सारे एटीपी मॉलिक्यूल्स की जरूरत पड़ती है। और मैक्सिमम रीअब्जॉर्प्शन कहाँ पर हमको देखने को मिलता है? प्रॉक्सिमल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल में देखने को मिलता है। तो आज हम देखने जा रहे हैं concentration of urine के बारे में कि कैसे आपका यूरिन फिल्टर होते होते कितना ज़्यादा कॉन्सेंट्रेटेड होता है, कितना वाटर रीअब्जॉर्ब होता है और कैसे होता है। और आज हम पढ़ेंगे दो स्पेशल मैकेनिज्म के बारे में, एक है काउंटर करंट मैकेनिज्म और एक है काउंटर मल्टीप्लायर मैकेनिज्म। याद रखो दोनों अलग-अलग मैकेनिज्म है। काउंटर करंट क्या होता है और काउंटर मल्टीप्लायर क्या होता है, मैं आपको दोनों एक्सप्लेन करूंगी। और ये टॉपिक इस चैप्टर का सबसे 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 इंपॉर्टेंट टॉपिक है and from NEET point of view also it is very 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 important topic. अभी केमिस्ट्री में तो आपने पढ़ा ही होगा कॉन्सेंट्रेशन। कॉन्सेंट्रेशन मतलब क्या होता है? Amount of solute. Concentration मतलब क्या होता है? अमाउंट ऑफ सल्यूट। यानी कि अगर सिंपल भाषा में बोलूँ तो अगर आपने एक ग्लास पानी लिया है तो उसमें कितना नमक डाला है उसको बोलते हैं कॉन्सेंट्रेशन। जितना ज़्यादा नमक उतना ज़्यादा कॉन्सेंट्रेटेड अपना सोल्व, अ, सोल्यूशन होगा और जितना कम नमक उतना कम कॉन्सेंट्रेटेड सोल्यूशन होगा। बेसिकली कॉन्सेंट्रेशन का मतलब होता है कि कितना आपने सॉल्यूट मॉलिक्यूल्स लिया है, कितना सॉल्ट मॉलिक्यूल आपने लिया है। तो अभी देखो यहाँ पर हमको क्या बोला गया है, हमारे ब्लड में कितने सारे सॉल्ट्स हैं ये आपको भी पता है। अपना ब्लड किससे मल-, बनता है? Our blood is made up of RBC, WBC, platelets, यानी कि जो क्लॉटिंग करने में हेल्प करते हैं। क्लास ट्वेल्थ में पढ़ोगे इन तीनों कॉन्सेप्ट के बारे में आप क्लास ट्वेल्थ में पढ़ेंगे। एंड इसके अलावा आरबीसी, डब्ल्यूबीसी, प्लेटलेट्स के अलावा और एक चीज़ होती है, वो होती है प्लाज्मा। तो प्लाज्मा में बहुत सारे सॉल्ट्स होते हैं और हम प्लाज्मा ही फिल्टर करते हैं। आरबीसी में से ड-, डेड सेल्स वगैरह ले लेते हैं और एक्चुअल फिल्ट्रेशन हम प्लाज्मा का करते हैं जिसमें से मैक्सिमम सॉल्ट्स हम एक्सक्रीट कर देते हैं। तो under the conditions like low water intake और high water loss due to sweating, human can produce concentrated urine. देखो क्या बोला गया है, गर्मी के टाइम पे आपने देखा होगा कि यूजुअली आपको येलो येलो यूरिन आती है, यानी कि आपकी यूरिन बहुत ही ज़्यादा कॉन्सेंट्रेटेड होती है। कभी-कभी गर्मी में हमको बहुत पसीना आता है, और हम एक्सरसाइज वगैरह करते हैं तो भी हमको बहुत ज़्यादा पसीना आता है। तो एक्सेस स्वेटिंग करने के वजह से और बहुत ज़्यादा वाटर लॉस होने के वजह से हमारी बॉडी में से पानी निकल जाता है और क्या बचता है, नमक बचता है। क्या बचता है, नमक बचता है। So under the conditions like low water intake, जब आप कम पानी पीते हो, जब आप कम पानी पीते हो और ज़्यादा पसीना निकलता है तो बॉडी में सॉल्ट रह जाता है, उसको हम बोलते हैं कॉन्सेंट्रेटेड सोल्यूशन। क्या बोलेंगे उसको, कॉन्सेंट्रेटेड सोल्यूशन। और यही कॉन्सेंट्रेटेड सोल्यूशन आपकी बॉडी से एक्सक्रीट होगा तो उसको बोलेंगे कॉन्सेंट्रेटेड यूरिन, यानी कि एकदम स्मेल करने वाली urine, yellow yellow urine. It can be almost 4 times concentrated. क्या बोला गया हमको यहाँ पर, नॉर्मल यूरिन कितनी होती है हमारी, नॉर्मल ब्लड, नॉर्मल ब्लड में कॉन्सेंट्रेशन कितना होता है, 300 मिली ऑस्मोलार पर लीटर। हमने लास्ट टाइम ही पूरा कैलकुलेशन वाला पार्ट देखा था। अगर आपने लास्ट सेशन नहीं दिया है, देखा है, देन आई रिक्वेस्ट यू कि आप पहले लास्ट सेशन देखें, उसके बाद अभी का सेशन देखें। तो it can be almost 4 times concentrated. It मतलब क्या, यहाँ पर हम यूरिन की बात करें, यानी स्पेशली समर सीजन में जब आपको बहुत पसीना आता है, आप पानी कम पीते हो तो आपकी यूरिन ज़्यादा येलो होती है। तो कितनी येलो होती है, 4 गुना ज़्यादा, नॉर्मल से 4 गुना ज़्यादा, यानी थ्री फोर ज़ा twelve, so 1200 milli osmolar per litre than the blood, यानी ब्लड के कंपेरिजन में सबसे ज़्यादा सॉल्ट यूरिन में देखने को मिलेगा। And for this purpose we have to understand a mechanism called counter current mechanism which is operated in human kidneys. अब अगर इमेजिन करो बॉडी में से पूरा का पूरा सॉल्ट निकल जाए तो बॉडी का पूरा का पूरा जो इकोसिस्टम है, जो बॉडी का इलेक्ट्रोलाइट सिस्टम है, वो पूरा खत्म हो जाएगा। और ये आप ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में पढ़ेंगे कि हमारी बॉडी में सॉल्ट का कितना ज़्यादा यूज़ होता है, यानी कि हमारा जो कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन वाला मैकेनिज्म है, हमारा जो नर्व इम्पल्स है वो पूरा का पूरा सोडियम के भरोसे ही चलता है। तो अगर आपने बॉडी से सोडियम ही निकाल दिया तो आपकी बॉडी नर्व इंपल्सेस पास ही नहीं करेगी, बेसिकली आप पैरालाइज्ड हो जाओगे अगर इतना ज़्यादा कॉन्सेंट्रेटेड यूरिन बाहर निकलेगा तो। इसीलिए हम काउंटर करंट मैकेनिज्म चलाते हैं अपनी बॉडी में। Now what do we mean by counter current? Counter मतलब क्या होता है और करंट मतलब क्या होता है? बेसिकली काउंटर मतलब क्या होता है, अपोजिट, और करंट मतलब क्या होता है, फ्लो। जैसे आप फिजिक्स में भी पढ़ते हो ना वाटर करंट, फिजिक्स में भी आपने ये वर्ड बहुत बार पढ़ा होगा जब आप सरफेस टेंशन के बारे में पढ़ते हैं, वाटर करंट। तो करंट मतलब क्या होता है, वाटर का फ्लो। ऐसा नहीं है कि हमने पानी में बिजली की तार छोड़ दी और पानी से झटका लग रहा है, वो वाला करंट नहीं है। यहाँ पे काउंटर करंट का मतलब क्या है, अपोजिट फ्लो ऑफ वाटर, या अपोजिट फ्लो, सिर्फ वाटर नहीं, opposite flow, counter current mechanism. अब क्या अपोजिट फ्लो हो रहा है मैम, तो ध्यान से देखो इधर पे हमने क्या पढ़ा था, मैं आपको एक डायग्राम दिखाती हूँ फिर आपको समझ में आएगा अच्छे से। वन सेकेंड, हाँ ये वाला डायग्राम देखो सब लोग, सब लोग ये वाला डायग्राम देखो। देखो ये अपना लूप ऑफ हेनले वाला पार्ट है और ये अपना वासा रेक्टा है। ये पेरीट्यूबुलरी कैपिलरी नेटवर्क को हम क्या बोलते हैं, वासा रेक्टा बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको हम, वासा रेक्टा, ओके। और ये अंदर की तरफ क्या है अपना, ये अंदर की तरफ अपना लूप ऑफ हेनले है, करेक्ट, ओके। तो अब यहाँ पर आपको क्या चीजें समझनी है कि आपका ये जो वासा रेक्टा है और आपका ये जो लूप ऑफ हेनले है, इन दोनों के बीच में कुछ तो चीज़ें एक्सचेंज हो रही हैं। इन दोनों के बीच में क्या हो रही हैं, कुछ कुछ चीज़ें एक्सचेंज हो रही हैं और उसी चीज़ को हम पढ़ने वाले हैं in the form of counter current mechanism. अब इमेजिन करो कि मैंने ये लूप ऑफ हेनले इधर अलग से बना लिया है, this is my loop of Henle, ठीक है। रुको, ये देखो, ये मेरा लूप ऑफ हेनले है, क्या बना रही हूँ मैं, हाँ ओके, ये ये येलो वाला जो है अंदर मोटा वाला, ये मैंने लूप ऑफ हेनले बनाया है और इसी के बाजू में मैं अलग से अलग से ड्रॉ कर रही हूँ ये वासा रेक्टा। तो यहाँ पे मैंने ऐसे वासा रेक्टा बना दिया, क्या बना दिया मैंने यहाँ पे, ऐसे वासा रेक्टा बना दिया। समझ आई बात कि नहीं समझ आई, समझ में आई? तो हमने क्या किया, यहाँ पे हमने लूप ऑफ हेनले बनाया, यहाँ पे हमने वासा रेक्टे बना दिया है, करेक्ट। अब ये दोनों एक्चुअली में एक दूसरे से ऐसे इंटरट्वाइंड है, मैं इन दोनों को थोड़ा सा सेपरेट करके समझाने की आपको कोशिश कर रही हूँ। तो ये देखो, ये आपका ये एरो नीचे की तरफ जा रहा है, नीचे जा रहा है मतलब बड़े से छोटा, यानी डिसेंडिंग लूप ऑफ हेनले है और ये असेंडिंग, ये ऊपर की तरफ आ रहा है, तो ये असेंडिंग लूप ऑफ हेनले है। और वासा रेक्टा में क्या होता है, यहाँ से आपका ब्लड फ्लो रीअब्जॉर्ब होता है, सो ये डिसेंडिंग वासा रेक्टा है और यहाँ पे आपका रीअब्जॉर्प्शन कंप्लीट होता है, तो ये आपका असेंडिंग, ये आपका कैसा है, ये आपका असेंडिंग वासा रेक्टा। तो काउंटर करंट मैकेनिज्म म्हणजे काय, काउंटर करंट मैकेनिज्म मतलब क्या होता है, लूप ऑफ हेनले की बात करते हैं, पहले लूप ऑफ हेनले की बात करते हैं। यहाँ पर असेंडिंग में, असेंडिंग में डायरेक्शन ऊपर की तरफ है और डिसेंडिंग में डायरेक्शन नीचे की तरफ है, अपोजिट डायरेक्शन में फ्लो हो रही है चीजें, अपोजिट डायरेक्शन में फ्लो हो रही है, इसीलिए इसको बोलते हैं वासा रेक्टा। तो पहला counter current mechanism loop of Henle में हो रहा है, पहला counter current mechanism loop of Henle में हो रहा है। दूसरा काउंटर करंट मैकेनिज्म देखो किधर हो रहा है, सेम डायग्राम, सेम डायग्राम मैं आपको यहाँ पे दिखाती हूँ, बिल्कुल भी कंफ्यूजन नहीं होना है। यस, ये देखो, पहला, पहला लूप ऑफ, पहला काउंटर करंट किधर हो रहा है, काउंटर करंट मैकेनिज्म पहला किधर हो रहा है, लूप ऑफ हेनले में हो रहा है। ये देखो आपका असेंडिंग लूप ऑफ हेनले से डिसेंडिंग लूप ऑफ हेनले, दोनों का डायरेक्शन अपोजिट है। यस एवरीबॉडी, ये नीचे की तरफ आ रहा है, ये ऊपर की तरफ जा रहा है, तो पहला लूप ऑफ हेनले में हुआ। दूसरा काउंटर करंट मैकेनिज्म किधर हो रहा है, वासा रेक्टा में। ये आपका अस-, ये आपका डिसेंडिंग वाला पार्ट है, ये आपका असेंडिंग वाला पार्ट है, सो यहाँ से नीचे से ये इधर ऊपर जा रहा है, तो दूसरा वाला अपना काउंटर करंट मैकेनिज्म किधर हो रहा है, वासा रेक्टा में। और तीसरा काउंटर करंट मैकेनिज्म किधर हो रहा है, तीसरा काउंटर करंट मैकेनिज्म आपका हो रहा है एडजेसेंट ट्यूब्स के बीच में। किसके बीच में हो रहा है, एडजेसेंट ट्यूब्स के बीच में। यानी कि यहाँ पे देखो, ध्यान से देखो बच्चों, ध्यान से देखो, आपको एक मिनट में समझ में आ जाएगा। आपका ये जो लूप ऑफ हेनले, रुको दूसरा कलर लेती हूँ मैं, आपका ये जो लूप ऑफ हेनले, यहाँ पे चीजें ऊपर जा रही है और वासा रेक्टा में यहाँ से चीजें नीचे आ रही है, तो इन दोनों के बीच में अपोजिट मैकेनिज्म हो रहा है। सेम इधर पे भी, यहाँ पे चीजें नीचे आ रही हैं तो यहाँ पे चीजें ऊपर जा रही है, तो इन दोनों के बीच में भी अपोजिट मैकेनिज्म हो रहा है। यानी कि, यानी कि यहाँ पे एक अपोजिट मैकेनिज्म हो रहा है, ये वासा रेक्टा में, ये वासा रेक्टा में, सॉरी ये लूप ऑफ हेनले, ये अपना वासा रेक्टा है, ठीक है। तो ये वासा रेक्टा में भी अपना अपोजिट मैकेनिज्म हो रहा है। Yes everybody, so this is one, this is two, और आपस में भी, आपस में भी इनके अपोजिट फ्लो हो रहा है। कहीं पे भी फ्लो सेम डायरेक्शन में, कहीं पे भी आपको ऐसा एरो नहीं दिखाई देगा या ऐसा एरो नहीं दिखाई देगा। एक एरो अगर ऐसा जा रहा है तो दूसरा एरो ऐसा ही जाएगा। बस इसी को बोलते हैं काउंटर करंट मैकेनिज्म। इसी को हम क्या बोलते हैं, काउंटर करंट मैकेनिज्म। तो यहाँ पर एडजेसेंट ट्यूब्स के बीच में भी तीसरा पैटर्न हमको देखने को मिलता है और उसको हम बोलते हैं काउंटर करंट मैकेनिज्म। तो थ्योरी में हम क्या पढ़ने वाले हैं, काउंटर करंट मैकेनिज्म पढ़ने वाले हैं। अब सब लोग ये डायग्राम एकदम गौर से देखेंगे, ठीक है। सब लोग ये डायग्राम एकदम ध्यान से देखेंगे कि एक्चुअली में इसमें होता क्या है। It will only take five minutes. सब लोग ध्यान से देखो, ये अपना लूप ऑफ हेनले है और ये अपना वासा रेक्टा है। पहले लूप ऑफ हेनले को देखो। अब आपको एक चीज पता है कि आपका जो डिसेंडिंग लूप ऑफ हेनले है, आपका जो डिसेंडिंग लूप ऑफ हेनले है वो एच टू ओ रिलीज करता है। क्या करता है वो, एच टू ओ को उसकी परमिशन है, it is H two O permeable, यानी कि ये वाटर रिलीज करेगा बाहर। और आपका जो असेंडिंग लूप ऑफ हेनले है ये सिर्फ सॉल्ट के लिए परमिएबल है, ये सिर्फ सॉल्ट के लिए परमिएबल है, इसका वाटर से कुछ लेना देना नहीं है, इसका वाटर से कुछ देना नहीं है। और डिसेंडिंग लूप ऑफ हेनले का सॉल्ट से कुछ लेना देना नहीं है, ठीक है। डिसेंडिंग लूप वाटर करेगा, असेंडिंग लूप सॉल्ट रिलीज करेगा। अब ध्यान से देखो, सीधी सी एक बात है, अगर आप ज्यादा नमक खाते हो तो नमक खाने के बाद आपको प्यास लगती है कि नहीं लगती है? डेफिनेटली लगती है मैम। तो अब इधर ध्यान से देखो, थोड़े टाइम के लिए ये वासा रेक्टा भूल जाओ, थोड़े टाइम के लिए ये बीच का जो वासा रेक्टा है इसको भूल जाओ, ठीक है। रुको, हाँ ये देखो, थोड़े टाइम के लिए ये बीच के वासा रेक्टा को भूल जाओ, अब इधर पे ध्यान दो, हाँ अब इधर पे ध्यान दो, यह आपका असेंडिंग लूप ऑफ हेनले है और यह आपका डिसेंडिंग लूप ऑफ हेनले, ठीक है। दिस इज योर, ऐसे मैं इधर पे बनाती हूँ लूप ऑफ हेनले, ठीक है। ओके देखो, ये वाला आपका असेंडिंग लूप ऑफ हेनले है और ये वाला आपका डिसेंडिंग लूप ऑफ हेनले है, ठीक है। अब एकदम सिंपल सा एक एग्जांपल दे रही हूँ मैं आपको। आपके असेंडिंग लूप ऑफ हेनले से सॉल्ट बाहर आएगा, सॉल्ट बाहर आएगा। अगर असेंडिंग लूप ऑफ हेनले से अपना सॉल्ट बाहर आ रहा है, इधर से पूरा सॉल्ट बाहर आ रहा है, सोडियम क्लोराइड आयंस बाहर आ रहे हैं, सोडियम क्लोराइड आयंस बाहर आ रहे हैं, बाहर होके ये किधर जा रहे हैं, ये बीच बीच में जो खाली जगह आपको दिखाई दे रही है, ये जो बीच बीच की आपको खाली जगह दिखाई दे रही है, इसको हम बोलते हैं इंटरस्टिशियल फ्लूइड या टिश्यू फ्लूइड बोलेंगे। क्या बोलेंगे इस बीच बीच की जगह को हम? इंटर, इसको लिख के ले लो, इंटरस्टिशियल फ्लूइड बोलेंगे या इसको हम बोलेंगे टिश्यू फ्लूइड। क्या बोलेंगे इसको हम? टिश्यू फ्लूइड, यानी कि बाहर की तरफ किडनी में, किडनी के टिश्यू में ये सब कुछ फैल रहा है, ठीक है। देखो इमेजिन करो, क्या इमेजिन करना है आपको, इधर पे देखो, ये आपका ऐसा किडनी है बच्चों, ये देखो ये अपना किडनी है, ठीक है। किडनी में भी यहाँ पे अपना एड्रिनल ग्लैंड होता है, ओके, और यहाँ पे आपको ऐसे क्या देखने को मिलता है, ऐसे आपको ये पिरामिड्स, पिरामिड्स देखने को मिलते हैं, हाँ या नहीं। और पिरामिड्स के अंदर जो नेफ्रॉन है, पिरामिड्स के अंदर जो नेफ्रॉन है, वो नेफ्रॉन का स्ट्रक्चर कैसे, कॉर्टेक्स वाले रीजन में आपको बोमेन्स कैप्सूल देखने को मिलेगा, फिर उसके अंदर आपका पीसीटी जाएगा, फिर पीसीटी से बाहर डीसीटी निकलेगा, फिर कलेक्टिंग ट्यूब से जमा होकर पेल्विस में पूरा यूरिन अपना जमा होगा। तो ये वाला जो रीजन है ना, ये वाले रीजन की हम बात समझने की कोशिश कर रहे हैं कि ये बीच का जो रीजन है पीसीटी डीसीटी वाला रीजन, यहाँ पे कैसे मैक्सिमम रीअब्जॉर्प्शन होता है और कैसे काउंटर करंट मैकेनिज्म काम करता है। तो आपका जो असेंडिंग लिम्ब ऑफ लूप है, असेंडिंग लूप ऑफ हेनले जो है, ये सॉल्ट छोड़ रहा है।
यहाँ से सॉल्ट निकल रहा है, तो देखो क्या बोला गया हमको इधर पे, आपके असेंडिंग लूप ऑफ हेनले में सॉल्ट बाहर पंप होता है। The ascending loop of Henle, इधर देखो, the ascending loop of Henle pumps out sodium, potassium and chloride and filter filtrate becomes hypoosmotic. Hypo मतलब क्या होता है, लो। तो यानी कि यहाँ पे आपका जो सॉल्ट कॉन्सेंट्रेशन है वो लो होते जा रहा है। सॉल्ट कॉन्सेंट्रेशन क्या होते जा रहा है, लो होते जा रहा है। आपका ब्लड, आपका ब्लड कैसे फ्लो होता है, डिसेंडिंग से असेंडिंग की तरफ जाता है ना। हम नेफ्रॉन में क्या पढ़ते हुए आ रहे हैं, ये देखो भाई, नहीं तो तुम लोग भूल जाओगे नेफ्रॉन कैसे काम करता है। ब्लड इधर से आता है, फिर ऐसे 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 करके ऐसे करके ऐसे करके ऐसे जाता है, करेक्ट। डायरेक्शन ऐसा है, ब्लड का डायरेक्शन कैसा है, ऐसा है ना। तो आपका जो ब्लड असेंडिंग लिम्ब की तरफ जा रहा है वो यहाँ पे तो पूरा सॉल्ट छोड़ चुका है, पूरा सॉल्ट वो पीछे पीछे ही छोड़ते हुए जा रहा है, तो ऊपर जाते जाते कुछ सॉल्ट बचा ही नहीं। तो यहाँ पे 100 या 300 मिली ऑस्मोलार सॉल्ट बचता है। कितना सॉल्ट बचता है, 100 या 300। असेंडिंग लिम्ब नीचे पूरा सॉल्ट जमा कर दिया है, तो ऊपर जाते जाते इसके पास कुछ सॉल्ट बचेगा ही नहीं। इसी को तो बोलते हैं रीअब्जॉर्प्शन। इसी को क्या बोलते हैं हम, रीअब्जॉर्प्शन। तो इधर देखो भाई ध्यान से क्या बता रही हूं मैं, किधर गया किधर गया किधर गया, हाँ ये वाला पार्ट। तो यहाँ पे आपका पूरा सॉल्ट छूट रहा है, तो यहाँ पे आपका ऊपर जाते जाते ऊपर जाते जाते कितना सॉल्ट बचेगा, 100 मिली ऑस्मोलार सॉल्ट बचेगा। कितना सॉल्ट बचेगा ये देखो, 100 मिली ऑस्मोलार सॉल्ट बचेगा, जो आगे कंटिन्यू करेगा और डीसीटी में जाएगा। ये किधर जाने वाला है, आगे डीसीटी में जाने वाला है। ओके ऑल राइट। अब ये जो सॉल्ट बाहर आया है, कहां पर आया है, ये टिश्यू फ्लूइड में आया है। किधर आया है ये सॉल्ट, टिश्यू फ्लूइड में आया है। तो टिश्यू फ्लूइड में सॉल्ट आने के बाद अब हमारे टिश्यू को पानी चाहिए, क्योंकि नमक खाने के बाद हमको प्यास लगती है, तो हमारे टिश्यू को क्या चाहिए, पानी चाहिए, क्योंकि टिश्यू बहुत ज्यादा सॉल्ट ले चुका है। तो अब पानी कहाँ से आएगा, पानी आएगा डिसेंडिंग लूप ऑफ हेनले से। तो डिसेंडिंग लूप ऑफ हेनले से वाटर रिलीज होना स्टार्ट होता है। मतलब इधर से असेंडिंग से सॉल्ट आ रहा है, डिसेंडिंग से वाटर आ रहा है, असेंडिंग से सॉल्ट आ रहा है, डिसेंडिंग से वाटर आ रहा है। अब एक चीज मुझे बताओ, यहाँ पे इनिशियली जब ब्लड आ रहा था, यहाँ पे इनिशियली जो आपका फिल्ट्रेट आ रहा है, यहाँ पे जो फिल्ट्रेट आ रहा है उसमें वाटर और सॉल्ट्स सब कुछ है, उसमें वाटर भी है सॉल्ट्स भी है, पर आपने वाटर निकाल दिया। अब इमेजिन करो कि मैं आपको एक सिंपल एग्जांपल देती हूँ, आप सब्जी बनाते हो, सब्जी को छान लो, सब्जी में से आपने पानी पूरा निकाल दिया, तो गाढ़ा गाढ़ा आलू वटाना टमाटर बचेगा, यानी कॉन्सेंट्रेटेड सब्जी बचेगी। मैगी में से पानी निकाल दो, सिर्फ गाढ़ी गाढ़ी मैगी बचेगी। चाय छान दो, सिर्फ चाय पत्ती बचेगी। यानी कि ये जो फिल्ट्रेट अब आगे पास होने वाला है ये पूरा कॉन्सेंट्रेटेड फिल्ट्रेट हो जाएगा। कैसा हो जाएगा ये, कॉन्सेंट्रेटेड फिल्ट्रेट हो जाएगा। इधर तक आपका डिसेंडिंग लूप है, इधर तक ये आपका डिसेंडिंग लूप है। रुको दूसरा मार्कर यूज करती हूं मैं। ये देखो यहां तक के रीजन में आपका डिसेंडिंग लूप है और इसके आगे आपका स्टार्ट होता है असेंडिंग लूप। तो जहां तक डिसेंडिंग लूप है वहां तक पानी निकलेगा, वहां तक आपका पानी निकलते रहेगा, निकलते रहेगा, निकलते रहेगा, जब तक है जान, जब तक है जान, जब तक है जान। और जैसे ही डिसेंडिंग लूप का स्ट्रक्चर खत्म, पानी निकलना बंद, अब सॉल्ट निकलना चालू हो जाएगा। अब यहाँ से क्या निकलना चालू हो जाएगा, सॉल्ट निकलना चालू हो जाएगा। तो डिसेंडिंग लूप ने पूरा पानी बाहर निकाल दिया, तो यहाँ पे कॉन्सेंट्रेशन एकदम से बढ़ गया। अब अंदर सिर्फ सॉल्ट बचा ना, पानी तो पूरा बाहर आ गया, पानी पूरा बाहर आ गया तो अंदर सॉल्ट बचा। तो इधर पे स्टार्टिंग में कॉन्सेंट्रेशन कितना था, 300 मिली ऑस्मोलार कॉन्सेंट्रेशन था।
लेकिन पानी निकलते गया, निकलते गया, निकलते गया, सिर्फ सॉल्ट बच रहा है। तो धीरे धीरे देखो कॉन्सेंट्रेशन कैसे बढ़ते जा रहा है, 300 से 600, 600 से 900, 900 से 1200, बस इधर तक ही रहता है अपना डिसेंडिंग लूप ऑफ हेनले। उसके बाद चालू हो जाता है असेंडिंग लूप ऑफ हेनले। और असेंडिंग लूप ऑफ हेनले क्या करता है, ये वाटर को बाहर नहीं छोड़ सकता, वाटर के लिए इसका ब्लॉकेज है। ये देखो वाटर इधर से ब्लॉक्ड है, ये देखो कितना सुंदर डायग्राम है ये। वाटर की एंट्री बाहर जाने से ब्लॉक है, वाटर अंदर ही रहेगा, सिर्फ सॉल्ट बाहर जा सकता है। ये देखो सिर्फ सॉल्ट बाहर जा सकता है। तो यहां तक आपके पास सॉल्ट ही सॉल्ट था डिसेंडिंग लूप में, यहां तक, कहां तक, ये देखो यहां तक, कैसे बताऊं मैं दूसरे मार्कर से बताती हूँ। ये देखो, ये बीच का तो भूल ही जाओ, ये बीच का वासा रेक्टा भी नहीं लाना है पिक्चर में। हाँ ये देखो यहाँ तक आपके पास सॉल्ट ही सॉल्ट है, लेकिन इसके आगे असेंडिंग लूप स्टार्ट हो रहा है और असेंडिंग लूप वाटर बाहर नहीं छोड़ सकता, वो सिर्फ सॉल्ट बाहर छोड़ेगा। तो जितना ज्यादा सॉल्ट इधर से आएगा उतना ज्यादा वाटर इधर से आएगा, और वाटर अगर इधर से आ रहा है, एच टू ओ अगर इधर से आ रहा है, तो अंदर कॉन्सेंट्रेशन बढ़ेगा। तो यानी कि आपके असेंडिंग, ये पूरा मैं रब कर रही हूँ, आपके असेंडिंग लूप ऑफ हेनले में, आपके असेंडिंग लूप ऑफ हेनले में सॉल्ट कम है, सॉल्ट की मात्रा कम हो जाती है असेंडिंग लूप ऑफ हेनले में, और यहाँ पे सॉल्ट की मात्रा बढ़ जाती है, यहाँ पे सॉल्ट की मात्रा बढ़ जाती है। और आपके डिसेंडिंग लूप ऑफ हेनले में वाटर की मात्रा कम हो जाती है, वाटर की मात्रा क्या हो जाती है, कम हो जाती है, और यहाँ पे वाटर की मात्रा बढ़ जाती है क्योंकि वाटर अंदर ही ब्लॉक हो जाता है, वाटर को बाहर आने का देखो मौका ही नहीं मिल रहा है, वाटर इज कंप्लीटली ब्लॉक्ड। ये देखो वाटर को इधर ताले में बंद करके रख दिया गया है। सो अपोजिट काम हो रहा है, एक लूप ऑफ हेनले से सॉल्ट निकल रहा है, दूसरे लूप ऑफ हेनले से पानी निकल रहा है, असेंडिंग लूप ऑफ हेनले से सॉल्ट निकल रहा है, डिसेंडिंग लूप ऑफ हेनले से पानी निकल रहा है। अब एक चीज याद रखो, असेंडिंग लूप ऑफ हेनले से जब सॉल्ट निकलता है तो सॉल्ट को बाहर फेंकने के लिए एनर्जी की जरूरत होती है, इसीलिए असेंडिंग लूप ऑफ हेनले हमेशा एक्टिव प्रोसेस करता है। कैसा प्रोसेस करता है ये? एक्टिव प्रोसेस करता है, क्योंकि एटीपी इज नीडेड। ओके, तो यहां से इसका एक मैकेनिज्म आपको समझ में आया कि हमने काउंटर करंट क्यों बोला इसको, काउंटर करंट क्यों बोला हमने, क्योंकि एक जगह से सॉल्ट निकल रहा है तो दूसरे जगह से पानी निकल रहा है, सेम सेम चीजें नहीं निकल रही है, अपोजिट चीजें निकल रही हैं। एक जगह से सॉल्ट तो दूसरे जगह से पानी। ये हो गया आपका पहला काउंटर करंट। अब दूसरा काउंटर करंट देखो क्या होता है, आपके लूप ऑफ हेनले के आसपास में ही आपका पूरा का पूरा वासा रेक्टा घुमा हुआ है, ये आपका लूप ऑफ हेनले है और इसके आसपास ऐसे ही पूरा ये वासा रेक्टा कंबाइंड होता है। तो अब ये जो सॉल्ट इधर से निकला बच्चों, ये जो सॉल्ट इधर से निकला, ये सॉल्ट ऑटोमेटिकली आपके ब्लड में एब्जॉर्ब हो जाएगा, लेकिन ऑस्मोसिस की वजह से, क्योंकि ब्लड में हम ज्यादा सॉल्ट नहीं रखते, ब्लड में ज्यादा सॉल्ट रहेगा तो उस सॉल्ट को हम फिल्टर करके किडनी में डाल देते हैं, तभी तो ये सब पंचायत होती है। तो अभी लेकिन वापस से हम रीअब्जॉर्प्शन कर रहे हैं, हमारी बॉडी ऐसे ही खेलती रहती है, पहले फिल्टर करती है फिर वापस ले लेती है। मम्मी घर साफ करके रद्दी निकालती है, आप वापस रद्दी कबड़ में रखते हो, फिर मम्मी घर साफ करेगी दिवाली में, फिर आप कबड़ में रखोगे, फिर समर वेकेशन में साफ होगा फिर कबड़ में रखोगे, यही चालू रहता है। सो लूप ऑफ हेनले से जो सॉल्ट निकला वो आपके वासा रेक्टा में गया, तो वो सॉल्ट आपके जब वासा रेक्टा में जाता है, इनिशियली आपका जो डिसेंडिंग लूप है, देखो जब भी एरो नीचे जाता है मतलब वो डिसेंडिंग लूप है, ये डिसेंडिंग डिसेंडिंग, ये असेंडिंग असेंडिंग, ठीक है। तो इनिशियली अपने ब्लड वेसल में सॉल्ट किधर है, कम है, एकदम कम सॉल्ट है, 300 मिली है। लेकिन अब ये सॉल्ट टिश्यू फ्लूइड में था तो टिश्यू फ्लूइड में हमने वाटर रिलीज किया डिसेंडिंग लूप ऑफ मदद से, और अब यही टिश्यू फ्लूइड का सॉल्ट आपके ब्लड वेसल में एब्जॉर्ब हो रहा है, यही टिश्यू फ्लूइड का सॉल्ट अब आपके ब्लड एब्जॉर्ब ब्लड वेसल में एब्जॉर्ब हो रहा है, यानी वासा रेक्टा में एब्जॉर्ब हो रहा है। तो वासा रेक्टा का ऑस्मोलैरिटी बढ़ते जा रहा है। किसका बढ़ते जा रहा है? वासा रेक्टा का ऑस्मोलैरिटी बढ़ते जा रहा है। लेकिन धीरे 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 क्या देखने को मिलेगा, डिसेंडिंग लूप ऑफ हेनले से पानी भी तो आ रहा है, तो हमारा ब्लड क्या करेगा, पानी भी लेना स्टार्ट कर देगा, तो ऑटोमेटिकली डाइल्यूट हो जाएगा ब्लड। आपका सॉल्ट आया, सॉल्ट आया ब्लड में, लेकिन साथ में पानी भी आया। यहाँ पे पानी नहीं है क्योंकि असेंडिंग लूप ऑफ हेनले के पास पानी नहीं है, पानी सिर्फ डिसेंडिंग लूप से आता है। तो जब पानी आना चालू हो जाएगा तो ऑटोमेटिकली ब्लड वेसल नॉर्मल हो जाएगी, लेकिन जब तक पानी नहीं आता तब तक ब्लड वेसल का ऑस्मोलैरिटी एकदम बढ़ जाएगा। वीडियो को दो से चार बार वापस देखो, आपको समझ में आ जाएगा। काउंटर करंट मैकेनिज्म मतलब क्या होता है, अपोजिट फ्लो होना। फिर से बताती हूँ, असेंडिंग लूप ऑफ हेनले, ये देखो, ये आपका ascending loop of Henle salt निकालता है, तो डिसेंडिंग लूप ऑफ हेनले उसको बैलेंस करने के लिए पानी निकालता है, क्योंकि सॉल्ट ज्यादा जमा हो जाता है तो टिश्यू को पानी चाहिए। अब यहाँ पे जो सॉल्ट जमा हो गया है टिश्यू में वो ब्लड वेसल में जाएगा, ब्लड वेसल में सॉल्ट जाएगा तो अब ब्लड वेसल को पानी चाहिए, और ब्लड वेसल को पानी किधर से मिलेगा, आपके डिसेंडिंग लूप ऑफ हेनले से। हर जगह को पानी किधर से मिलता है, डिसेंडिंग लूप ऑफ हेनले से। लेकिन यहाँ पे जो सॉल्ट का एक्सचेंज हो रहा है आपके टिश्यू फ्लूइड से आपके वासा रेक्टा में जो सॉल्ट का एक्सचेंज हो रहा है, देखो टिश्यू से टिश्यू से वासा रेक्टा में जो सॉल्ट का एक्सचेंज हो रहा है ये आपका नॉर्मल ऑस्मोसिस है। ये आपका क्या है, नॉर्मल ऑस्मोसिस है। It is passive process, इधर पे एटीपी की जरूरत नहीं है। लेकिन आपके असेंडिंग लूप ऑफ हेनले से जब सॉल्ट निकलता है और आपके टिश्यू फ्लूइड में जाता है, तो यानी कि इंटरस्टिशियल फ्लूइड में जाता है, तो ये प्रोसेस एक्टिव प्रोसेस है, क्योंकि असेंडिंग लूप ऑफ हेनले से खींच के नमक बाहर निकालना पड़ता है। टिश्यू में नॉर्मली, टिश्यू से सॉल्ट नॉर्मली वासा रेक्टा में जाएगा, लेकिन असेंडिंग लूप ऑफ हेनले यानी किडनी, किडनी को मेहनत करना पड़ेगा, अपने टिश्यू को मेहनत नहीं करनी पड़ती। ओके ऑल राइट, तो देखो यहाँ पे आपको एक सिंपल प्रोसेस बताया गया है। ये देखो, ये आपका फिल्ट्रेट इस डायरेक्शन में हो रहा है, तो ये फिल्ट्रेट इस, रुको दूसरा कलर लेती हूँ मैं। यहाँ पे आपका ये फिल्ट्रेट इस डायरेक्शन में देखो रीअब्जॉर्ब हो रहा है, सॉल्ट इधर आ रहा है, ये वाटर रीअब्जॉर्ब हो रहा है, फिर से ये आपका इस डायरेक्शन में जा रहा है तो ये इस डायरेक्शन में जा रहा है, ये देखो ये इस डायरेक्शन में जा रहा है, तो सब अपोजिट डायरेक्शन में हो रहा है। ये आपका लूप ऑफ हेनले है, ये आपका लूप ऑफ हेनले है, ये आपका वासा रेक्टा है। तो लूप ऑफ हेनले में भी सब अपोजिट डायरेक्शन में हो रहा है, वासा रेक्टा में भी सब अपोजिट डायरेक्शन में हो रहा है, बस इसी को बोलते हैं काउंटर करंट मैकेनिज्म। और बीच बीच में बहुत सारी चीजें रीअब्जॉर्ब हो जाती हैं। अब यहाँ पर और एक चीज आती है counter multiplier. Counter multiplier mechanism क्या होता है वो सुन लो ध्यान से, फिर आपको थ्योरी बता दूंगी मैं। काउंटर मल्टीप्लायर मैकेनिज्म में क्या होता है, यहाँ पे आपका जो ये कलेक्टिंग डक्ट है, आगे जाके ये आपका कलेक्टिंग डक्ट है, क्या है ये आपका, ये आपका कलेक्टिंग डक्ट है। कलेक्टिंग डक्ट के पास यूरिया होता है और ये यूरिया परमिएबल होता है, तो ये कलेक्टिंग डक्ट से बाहर आके वापस से ये टिश्यू फ्लूइड में मिक्स हो जाता है। तो यहाँ यहाँ पे पहले से इतना सारा सॉल्ट है, अब हमने इसमें यूरिया भी मिला दिया, तो यानी कि हमने सॉल्ट का कॉन्सेंट्रेशन मल्टीप्लाई कर दिया। किसके वजह से मल्टीप्लाई हुआ, ये सब कलेक्टिंग डक्ट के वजह से हुआ। तो इसको बोलते हैं काउंटर मल्टीप्लायर सिस्टम। क्या बोलते हैं इसको, काउंटर मल्टीप्लायर सिस्टम। एक तो कलेक्टिंग डक्ट से यूरिन बाहर जाने वाली थी, लेकिन इतना सारा सॉल्ट बाहर चला जाता, इसीलिए हमने यूरिया रीअब्जॉर्ब कर लिया। यूरिया रीअब्जॉर्ब कर लिया तो वो जाके आपके असेंडिंग लूप के पास चला जाता है, और उधर पे तो पहले से इतना सारा सोडियम प्रेजेंट है, तो अब सोडियम और यूरिया दोनों को संभालते बैठो, तो इसको बोलते हैं काउंटर मल्टीप्लायर। सॉल्ट का कॉन्सेंट्रेशन और ज्यादा मल्टीप्लाई हो गया। और अब इसके बाद यहाँ से जो यूरिन निकलेगी वो यूरिन कैसी होगी, डाइल्यूटेड यूरिन होगी। कैसी यूरिन होगी, डाइल्यूटेड यूरिन होगी, क्योंकि पहले पानी, मतलब पहले क्या हो रहा था, आपका सॉल्ट बहुत ज्यादा बाहर जा रहा था, अब सॉल्ट हमने रीअब्जॉर्ब कर लिया है। यस एवरीबडी, ओके। सो आपको ये डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन समझ में आया है सबको अच्छे से, पक्का? ऑल राइट, चलो अब देखेंगे कि थ्योरी में क्या होता है। ओके, चलो फिर देखते हैं कि थ्योरी में क्या दिया है। अब तक हमने क्या क्या समझा कि आपके यूरिन में कैसे कॉन्सेंट्रेशन ज़्यादा होता है, काउंटर करंट मैकेनिज्म क्या होता है और काउंटर मल्टीप्लायर मैकेनिज्म क्या होता है। लेट्स सी कि थ्योरी में क्या दिया है हमको concentration of Urine की। तो limb of Henle's loop of juxta medullary nephrons and vasa recta operate counter current mechanism as follows. मतलब क्या बोला गया है हमको इधर पे, लूप ऑफ हेनले और वासा रेक्टा ये काउंटर करंट मैकेनिज्म कैसे करते हैं, फटाक से यहाँ पे ड्रॉ कर लेते हैं। येलो वाला अपना बना लेंगे loop of Henle. Yes everybody, समझो यहाँ पे मैंने बना लिया लूप ऑफ हेनले, ठीक है, अंदर की तरफ मैंने क्या बना लिया, लूप ऑफ हेनले, और बाहर रेड कलर का हम बना लेंगे अपना वासा रेक्टा। रेड कलर का क्या बना लेंगे बाहर हम अपना वासा रेक्टा, ठीक है। ये रेड वाला जो है ये वासा रेक्टा और येलो वाला जो है वो लूप ऑफ हेनले, ठीक है। This is vasa recta and yellow one is loop of Henle, ठीक है। फटाफट फिर थ्योरी पढ़ते जाएंगे। This is loop of Henle. अब इसमें से भी ये वाला आपका डिसेंडिंग लिम्ब है, ये वाला आपका असेंडिंग लिम्ब है, क्योंकि लूप ऑफ हेनले ऐसे ऊपर जाता है, ठीक है। So this is ascending limb. और वासा रेक्टा में क्या होगा, वासा रेक्टा में अपोजिट हो जाएगा। सो वासा रेक्टा का ये वाला आपका होगा डिसेंडिंग लिम्ब और ये वाला होगा आपका ascending limb. Yes everybody, so this is the descending and ascending limb of vasa recta. So this mechanism involves the passage of fluid from descending to ascending limb of Henle's loop. तो पहले हम क्या पढ़ रहे हैं, हेनलेज लूप में आपके डिसेंडिंग टू असेंडिंग, ये देखो हेनलेज लूप की बात कर रही हूँ मैं, हेनलेज लूप में डिसेंडिंग टू असेंडिंग लिम्ब में पैसेज होता है, यानी कि डिसेंडिंग से असेंडिंग की तरफ चीज़ें जाएंगी। और डिसेंडिंग लिम्ब से क्या निकलता है, सिर्फ वाटर, इधर से सिर्फ वाटर निकलता है, तो अंदर सिर्फ बचता है सॉल्ट। ये सॉल्ट जाता है जाता है जाता है जाता है, इधर पे आते आते इसका 1200 मिली ऑस्मोलार हो जाता है, यानी कि कॉन्सेंट्रेशन जब शुरुआत में था तो अंदर सॉल्ट का कॉन्सेंट्रेशन कितना था, 300 मिली ऑस्मोलार, लेकिन जब पानी निकलता गया निकलता गया तो डाइल्यूशन खत्म होता गया। मतलब देखो, अगर आपने न-, एक चम्मच नमक लिया और एक गिलास पानी लिया है तो कम नमक लगेगा, लेकिन पानी पूरा उड़ा दो और जब पानी एकदम कम बचेगा तो अब सिर्फ नमक का नमक का टेस्ट आएगा। सो इधर से पानी पूरा उड़ गया, पानी पूरा उड़ गया तो अब इधर पे क्या बचा, सिर्फ नमक बचा। तो कितना नमक बचा, 1200 मिली ऑस्मोलार, 4 गुना ज़्यादा। अब यहाँ से आपका असेंडिंग लिम्ब स्टार्ट होता है और असेंडिंग लिम्ब में पानी बाहर नहीं आता, पानी को आने के लिए बाहर ब्लॉक हो जाता है। ये देखो पानी का ब्लॉकेज है, इधर पे पानी का ब्लॉकेज है।
बाहर सिर्फ सॉल्ट आ सकता है, तो अब इधर से सॉल्ट बाहर आना स्टार्ट हो जाता है, यानी कि असेंडिंग लिम्ब में जाते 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 वापस से ऑस्मोलैरिटी 100 मिली ऑस्मोलार तक पहुंच जाती है। यानी सॉल्ट स्टार्टिंग में ज़्यादा रहता है लेकिन बाद में बाहर निकलते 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 ये सॉल्ट कम हो जाता है, तो अंदर ऑस्मोलैरिटी कितनी हो जाती है, 100 मिली ऑस्मोलार या 300 मिली ऑस्मोलार। तो अब यहाँ पर हमको क्या देखने को मिल रहा है कि इस सॉल्ट के वजह से यहाँ से ये पानी अट्रैक्ट हो रहा है, लेकिन असेंडिंग लिम्ब से जो सॉल्ट निकल रहा है वो एक्टिव प्रोसेस हो रहा है। कैसे हो रहा है? Active, A A active, active ascending active, यानी कि एटीपी की मदद से हो रहा है, क्योंकि सॉल्ट ऐसे ही आसानी से नहीं निकलेगा, उसको धक्का मार के बाहर निकालना पड़ता है। अब ये जो सॉल्ट इतना बाहर आ गया है टिश्यू फ्लूइड में, ये पानी और सॉल्ट जो इतना टिश्यू फ्लूइड में घूम रहा है, ये सॉल्ट किधर एंटर करेगा? ये एंटर करेगा अपने ब्लड वेसल में। किधर एंटर करेगा? ब्लड वेसल में। तो ब्लड वेसल के डिसेंडिंग लिम्ब में इनिशियली सॉल्ट धीरे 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 करके बढ़ता है, बढ़ता है, बढ़ता है, बढ़ता है, बढ़ता है। इधर पे एकदम से सॉल्ट ज़्यादा हो जाता है, लेकिन इधर से वापस से फिर वाटर एंटर करना स्टार्ट कर देता है। तो वापस से इधर पे, यहाँ पे आपके वासा रेक्टा में सॉल्ट का कॉन्सेंट्रेशन 1200 मिली ऑस्मोलार है, लेकिन असेंडिंग लिम्ब में जाते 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 सॉल्ट का कॉन्सेंट्रेशन वापस कम हो गया, क्योंकि यहाँ से हमने पानी भर दिया, और अगर आपने नमक के साथ पानी भर दिया तो पानी कम नमकीन लगेगा, यानी ऑस्मोलैरिटी फिर से बैलेंस हो जाएगी। तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे आपकी ऑस्मोलैरिटी सबसे ज़्यादा हो रही है, ये आपके लूप ऑफ हेनले की ऑस्मोलैरिटी है, ये आपके वासा रेक्टा की ऑस्मोलैरिटी है। और यहीं पर आपका जो साइड में कलेक्टिंग डक्ट रहता है, इधर पे समझो ऐसे मैंने ये लूप ऑफ हेनले से डीसीटी बना और इधर से आपका कलेक्टिंग डक्ट बना, तो ये कलेक्टिंग डक्ट के अंदर जो यूरिया है, ये यूरिया भी आपके नाइट्रोजन और सोडियम सॉल्ट से बनता है। तो ये यूरिया भी आपका क्या हो जाता है, असेंडिंग लिम्ब के पास आता है और असेंडिंग लिम्ब से आके टिश्यू फ्लूइड में आके स्टोर हो जाता है। तो यानी कि पहले से कम नमक था कि अब और ज़्यादा नमक आ गया, तो इधर पे आपका नमक का कॉन्सेंट्रेशन मल्टीप्लाई हो जाता है। इसको बोलते हैं counter multiplier system. Counter current mechanism क्या हुआ, लूप ऑफ हेनले का डायरेक्शन अलग अलग है, डिसेंडिंग लिम्ब में सॉल्ट, डिसेंडिंग लिम्ब में सॉल्ट कम है, असेंडिंग लिम्ब में पानी कम है, सो अपोजिट। और वासा रेक्टा में क्या हो रहा है, डिसेंडिंग लिम्ब में आपका सॉल्ट ज़्यादा है और असेंडिंग लिम्ब में पानी ज़्यादा है। सो दिस इज वासा रेक्टा का काउंटर करंट। काउंटर करंट मतलब अपोजिट फ्लो, ओके। तो flow of tubular fluid is in opposite direction through both the limbs. तो ये देखो, डिसेंडिंग लिम्ब का एग्जाम्पल ले लो और असेंडिंग लिम्ब का एग्जाम्पल ले लो। डिसेंडिंग लिम्ब में चीज़ें ऊपर से नीचे जा रही हैं, असेंडिंग लिम्ब में चीज़ें नीचे से ऊपर जा रही हैं, डायरेक्शन अपोजिट है, इसीलिए इसको बोलते हैं opposite flow. In case of vasa recta, इधर पे स्पेलिंग रॉन्ग आए, रॉन्ग है, ये ऐसा आएगा। In case of vasa recta blood flows from ascending to descending parts of itself. तो यहाँ पे ब्लड आपका कैसे फ्लो हो रहा है, ascending to descending part, sorry blood कैसे फ्लो हो रहा है, असेंडिंग टू डिसेंडिंग पार्ट में। ये देखो, रुको यहाँ पे ये देखो, वासा रेक्टा में क्या हो रहा है, वासा रेक्टा का ये वाला पार्ट आपका असेंडिंग है, ये वाला पार्ट आपका डिसेंडिंग है, ठीक है, फिर ये असेंडिंग है, ये डिसेंडिंग है, ऐसे, ओके। सो वासा रेक्टा में क्या होगा, वासा रेक्टा में क्या होगा, ये वाला पार्ट आपका असेंडिंग हो जाएगा, रुको इधर पे ड्रॉ करते हैं, ये वाला पार्ट आपका असेंडिंग हो जाएगा, ये वाला पार्ट आपका डिसेंडिंग हो जाएगा ऐसे, ठीक है, ओके। आगे देखो क्या बताया गया है, blood flows from ascending to descending parts of itself, wall of the descending limb is thin and permeable to water. हम लूप ऑफ हेनले की बात कर रहे हैं, किसकी बात कर रहे हैं, लूप ऑफ हेनले की बात कर रहे हैं कि डिसेंडिंग लिम्ब का जो ये वो लूप ऑफ हेनले का जो डिसेंडिंग लिम्ब होता है, मतलब देखो मैं किसकी बात कर रही हूँ, मैं इसकी बात कर रही हूँ, ये अंदर वाले पार्ट की। ये देखो ये वाटर बाहर निकालता है, ये क्या बाहर निकाल रहा है, ये वाटर बाहर निकाल रहा है, क्योंकि डिसेंडिंग लिम्ब जो है, ये descending limb is permeable to water, so wall of descending limb is thin and permeable to water, but ascending limb is thick and it is not permeable to water, it is permeable only to salts. So in the region of descending limb, water diffuses from tubular fluid into tissue fluid. तो इधर देखो डिसेंडिंग लिम्ब में क्या हो रहा है, आपका जो वाटर है, आपका जो वाटर है वो वाटर बाहर आके आपके टिश्यू फ्लूइड के साथ मिक्स हो रहा है। किधर पे मिक्स हो रहा है, ये आपका वाटर है एच टू ओ, ये आपका टिश्यू फ्लूइड है, जो इंटरस्टिशियल फ्लूइड हमने बोला था ना, टिश्यू फ्लूइड, ये आपका टिश्यू फ्लूइड है, इंटरस्टिशियल फ्लूइड बोलो या टिश्यू फ्लूइड बोलो। तो ये वाटर निकल के किधर जाता है, टिश्यू फ्लूइड में मिक्स हो जाता है। तो due to which the tubular fluid becomes concentrated. अब इसके वजह से ट्यूब के अंदर का सारा पानी तो बाहर आ गया, ट्यूब के अंदर का सारा पानी किधर आ गया, ट्यूब के अंदर का सारा पानी बाहर आ गया। तो अंदर क्या बचा, अंदर सिर्फ सॉल्ट बचे। तो इसीलिए ट्यूबुलर फ्लूइड को हम क्या बोलेंगे, ट्यूब के अंदर का जो फ्लूइड है उसके अंदर सिर्फ सॉल्ट बचा है, तो उसको बोलेंगे हम कॉन्सेंट्रेटेड फ्लूइड। क्या बोलेंगे उसको हम, concentrated fluid. Ascending limb of Henle's loop is thick walled and it is its cell can reabsorb sodium and chloride from tubular fluid and release it into tissue fluid. तो अब ये असेंडिंग लिम्ब क्या करता है, ये जो आपका असेंडिंग लिम्ब है, ये असेंडिंग लिम्ब क्या करेगा, ये सॉल्ट्स को एब्जॉर्ब करेगा, मतलब इधर से ये सॉल्ट्स को लेगा और सॉल्ट्स को लेके ये वापस से टिश्यू फ्लूइड में डालेगा। किधर डालेगा ये सॉल्ट्स से लेके, सॉल्ट्स लेकर ये डालेगा आपके टिश्यू फ्लूइड में। यस एवरीबडी, ये देखो इधर से आपके सॉल्ट्स आएंगे टिश्यू फ्लूइड में। ओके ऑल राइट, अब आगे देखो क्या बताया गया है। Due to this tissue fluid around descending limb becomes concentrated. अब देखो इसके वजह से क्या हो रहा है, ये देखो ये आपका डिसेंडिंग पार्ट है, ये आपका असेंडिंग है, ये आपका डिसेंडिंग पार्ट है नीचे की तरफ जा रहा है, ये आपका असेंडिंग पार्ट है, ठीक है। तो यहाँ से जो सॉल्ट निकला, ये सॉल्ट किधर जमा हो रहा है, ये डिसेंडिंग वाले पार्ट के पास जमा हो रहा है। अब डिसेंडिंग ट्यूब के पास अगर सॉल्ट ज़्यादा जमा हो जाएगा, यानी कि टिश्यू फ्लूइड में अगर टिश्यू में सॉल्ट ज़्यादा जमा हो जाएगा तो टिश्यू को वाटर की ज़रूरत पड़ेगी, और जब टिश्यू को वाटर की ज़रूरत पड़ेगी तो हम डिसेंडिंग लिम्ब से वाटर मांगते हैं। किससे वाटर मांगते हैं हम, डिसेंडिंग लिम्ब से वाटर मांगते हैं। सो असेंडिंग लिम्ब से सॉल्ट निकलता है, डिसेंडिंग लिम्ब से वाटर निकलता है, ऐसा हो जाता है। So the this makes the more water to move out from descending limb, और इसी के वजह से डिसेंडिंग लिम्ब से वाटर बाहर निकलता है, टिश्यू फ्लूइड में जाता है ऑस्मोसिस की मदद से। तो दिस इज पैसिव प्रोसेस। ये कैसा प्रोसेस है? पैसिव। मैं आपको बार बार बोल रही हूँ। असेंडिंग लिम्ब से जब सॉल्ट निकलता है, असेंडिंग लिम्ब से जब सॉल्ट निकलता है, असेंडिंग लिम्ब से जब सॉल्ट निकलता है तो ये आपका एक्टिव प्रोसेस है, यानी कि ये एटीपी के प्रेजेंस में होता है। लेकिन डिसेंडिंग लिम्ब से जब वाटर निकलता है, डिसेंडिंग लिम्ब से जब वाटर निकलता है तो ये आपका पैसिव प्रोसेस है, यानी कि ये नॉर्मली ऑस्मोसिस से होता है, यानी जहाँ पर सॉल्वेंट जहाँ पर सॉल्यूट ज़्यादा है वहाँ पर ये फ्लो होगा, low to high concentration of solute. So thus as tubular fluid, fluid passes down through descending limb, its osmolarity increases gradually. यानी कि क्या बोला जा रहा है कि जैसे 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 आपका ये डिसेंडिंग लिम्ब से फ्लूइड आगे आगे जाएगा, वाटर तो सारा बाहर निकल गया, तो अंदर की तरफ क्या बचेगा? अंदर बचेगा सिर्फ salt. Okay, its osmolarity increases gradually, यानी सॉल्ट का कॉन्सेंट्रेशन बढ़ते जा रहा है अंदर ही अंदर, क्योंकि पानी बाहर आ जा रहा है। तो due to water loss and on the other hand progressively decrease due to sodium and chloride secretion as it flows up through ascending limb. हाँ, अब जैसे जैसे ये आगे जाएगा वैसे वैसे सॉल्ट बाहर निकलेगा। देखो जब तक डिसेंडिंग लिम्ब है तब तक सॉल्ट उसके अंदर है, जैसे ही असेंडिंग लिम्ब में जाएंगे तो सॉल्ट बाहर आ जाएगा, लेकिन वाटर अंदर ही ब्लॉक हो जाएगा, क्योंकि वाटर को लिए आपका असेंडिंग लिम्ब परमिएबल नहीं है। तो besides whenever water retention is necessary, water retention मतलब क्या होता है? रीअब्जॉर्प्शन। देखो गर्मी में पसीना जब आता है हमको बहुत ज़्यादा प्यास लगती है, तो हमारी बॉडी एकदम से डिहाइड्रेट हो जाती है। तो गर्मी के मौसम में जब हमको ज़्यादा पानी चाहिए तो हमारी पिट्यूटरी ग्लैंड से क्या निकलता है? एंटी डायूरेटिक हार्मोन। कौन सा हार्मोन निकलता है? Anti diuretic hormone. Basically इस हार्मोन का काम होता है वाटर ज़्यादा से ज़्यादा रीअब्जॉर्ब करना। क्या काम होता है इसका? ज़्यादा से ज़्यादा वाटर रीअब्जॉर्ब करना। तो देखो आपकी बॉडी में मैकेनिज्म कैसे होता है, हम पूरा हार्मोन एक्शन पढ़ेंगे, अभी के लिए सिर्फ ये मैकेनिज्म देखो। Insufficient H two O in the body, body में आपका पानी कम है, पानी कम होने की वजह से आपकी बॉडी में इंक्रीजेज ब्लड ऑस्मोलैरिटी। ऑस्मोलैरिटी बोलो या ऑस्मोलैलिटी बोलो, it is almost same, per kilo solvent बोलो या पर लीटर सॉल्वेंट बोलो, आपको केमिस्ट्री में आपने डेफिनेशन पढ़ा होगा। ऑस्मोलैलिटी मतलब क्या होता है कि number of solute, number of solute upon per KG solvent, per KG solvent. और ऑस्मोलैरिटी क्या होता है यहाँ पे L A R I, L A L I L A R I. तो ये क्या होता है? Number of solute, number of solute per litre of solvent, number of solute per litre of solvent. Yes everybody. तो यहाँ पे आपके पास बॉडी में पानी की कमी है, पानी की कमी जैसे हो गई तो अब बॉडी में सिर्फ सॉल्ट सॉल्ट बच गया है, यानी कि सॉल्ट की कॉन्सेंट्रेशन बढ़ गई है, जिसकी वजह से आपके ब्लड में ब्लड का वॉल्यूम लो हो गया है। ब्लड का वॉल्यूम लो हो जाना मतलब क्या होता है, समझो आपने एक बॉटल में।
ढेर सारी मिट्टी भरी, ढेर सारी सैंड भरी और उसमें पानी डाल दिया और उस बॉटल में आपने होल कर दिया, तो पानी पूरा बाहर चला जाएगा, अंदर सिर्फ आपकी मिट्टी बचेगी और थोड़ा बहुत थोड़ा बहुत पानी बचेगा। यानी ब्लड का वॉल्यूम कम बच गया, क्योंकि बॉडी से तो पूरा पानी पूरा पानी इवेपोरेट हो गया पसीना आने के वजह से, तो पानी कम हो गया, पानी कम हो गया तो ब्लड का वॉल्यूम कम हो गया। तो अब इसके वजह से क्या होगा, आपका ब्लड प्रेशर रिड्यूस हो जाएगा, यानी कि ब्लड स्लो स्लो फ्लो होगा। और आपको पता है कि ब्लड अगर स्लो फ्लो होगा तो आपका ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट एकदम से स्लो हो जाएगा, क्योंकि आपका ये जो अफरेंट आर्टेरियोल होता है इसके अंदर फुल प्रेशर से अपना ब्लड अंदर जाना चाहिए। ग्लोमेरुलर हाइड्रोस्टैटिक प्रेशर, ये प्रेशर क्रिएट करने के लिए हमको हाई बीपी की ज़रूरत होती है, यानी कि थोड़ा सा हाई बीपी होना चाहिए, थोड़ा सा हाई ब्लड प्रेशर होना चाहिए। लेकिन अगर आपका ब्लड प्रेशर लो हो गया तो आपका फिल्ट्रेशन प्रोसेस एकदम से स्लो हो जाएगा। फिल्ट्रेशन प्रोसेस क्या हो जाएगा, एकदम से स्लो हो जाएगा। So decrease in blood pressure के वजह से क्या होता है, आपका एंजियोटेंसिन टू इंक्रीज हो जाता है। ये कैसे बनता है, ये बनता है आपके किडनी और आपके लिवर से, किडनी और लिवर से। ये एग्जैक्टली कैसे बनता है वो हम जस्ट आगे देखेंगे कॉम्पोजिशन ऑफ यूरिन वाले पार्ट में। तो अभी के लिए सिर्फ इतना समझो कि बॉडी में जब पानी की कमी होती है तो आपका ब्लड का वॉल्यूम कम हो जाता है, ब्लड का वॉल्यूम कम होता है तो ब्लड धीरे धीरे फ्लो होता है, यानी कि ब्लड प्रेशर लो हो जाता है। लो बीपी होने की वजह से इन एंजियोटेंसिन टू बनता है। ओके, सेकेंड, आपका सॉल्ट बहुत ज़्यादा बढ़ गया तो सॉल्ट ज़्यादा बढ़ने की वजह से आपके ब्रेन में कुछ ऑस्मो रिसेप्टर्स होते हैं। ऑस्मो रिसेप्टर्स मतलब क्या होते हैं, ऑस्मो यानी कि वाटर और सॉल्ट का बैलेंस। तो आपके जो वाटर सॉल्ट के रिसेप्टर्स होते हैं जो आपके ब्रेन में हाइपोथैलेमस के पास हैं, अपने ब्रेन का मास्टर ग्लैंड जो है, मास्टर ऑर्गन जो है वो है हाइपोथैलेमस। हाइपोथैलेमस हमारी पूरी बॉडी को कंट्रोल करता है। तो हाइपोथैलेमस के ऑस्मो रिसेप्टर अचानक से एक्टिवेट हो जाएंगे और आपका मुंह वगैरह एकदम सूखने लगेगा, एकदम प्यास आने लगेगी। गर्मी में लगता है ना कि प्यास लग रही है, बहुत ज़्यादा मुंह सूख रहा है। सो इन तीनों रीजंस की वजह से क्या होगा, आपका जो थर्स्ट सेंटर है वो एक्टिवेट हो जाएगा, यानी जहाँ पे प्यास लगती है वो वाला पार्ट एक्टिवेट हो जाएगा, जिसकी वजह से प्यास एकदम से बढ़ जाएगी। फिर जब आप पानी पियोगे तो बॉडी में पानी ज़्यादा होने की वजह से फिर से आपका सॉल्ट का लेवल क्या हो जाएगा, रिड्यूस हो जाएगा, यानी कि आपका ब्लड का जो ऑस्मोलैरिटी है वो डिक्रीज हो जाएगा। ये ब्लड का ऑस्मोलैरिटी बढ़ गया था, इसी वजह से तो प्यास लग रही थी, नमक ज़्यादा हो गया था इसलिए प्यास लग रही थी। आपने पानी दे दिया तो नमक का कॉन्सेंट्रेशन ऑटोमेटिकली कम हो जाएगा। तो ये किसके वजह से होता है, ये होता है एडीएच हार्मोन के वजह से एंड रास सिस्टम के वजह से। किसके वजह से होता है, ADH hormone and RAAS system. अब इसमें से एग्जैक्टली एडीएच हार्मोन का क्या फंक्शन है वो देखो इधर पे, फिर रास का फंक्शन देखेंगे। एडीएच का फुल फॉर्म है एंटी डायूरेटिक हार्मोन। एंटी मतलब अपोजिट, एंटी मतलब क्या होता है, अपोजिट, और डायूरेटिक मतलब क्या होता है, excessive urine production, excessive urine production. Diuresis मतलब ज़्यादा सुसु आना, यानी कि जब आप ज़्यादा पानी पीते हो तो आपको बार बार सुसु आती है, लेकिन आप जितना ज़्यादा सुसु करोगे उतना ज़्यादा आपके बॉडी के जो इंपॉर्टेंट और हेल्दी सॉल्ट्स है वो बाहर चले जाएंगे, इसीलिए आपको ज़्यादा बार बार सुसु नहीं आना चाहिए।
तो बॉडी में बार बार सुसु ना आए, यानी कि हमारी बॉडी का पानी हमारी बॉडी में ही स्टोर हो जाए, उसके लिए क्या इंपॉर्टेंट है? उसके लिए एंटी डायूरेसिस करना इंपॉर्टेंट है। और एंटी डायूरेसिस यानी कि यूरिन बनाने से रोकना, ज़्यादा यूरिन नहीं बनने देना। देखो सिंपल सी बात है, आप बार बार सुसु करने जाओगे, टीचर्स और साइंटिस्ट और डॉक्टर्स बोलते हैं ज़्यादा पानी पियो, पर इतना भी ज़्यादा मत पियो कि आपकी बॉडी के जो इंपॉर्टेंट मिनरल्स और इंपॉर्टेंट सॉल्ट्स है वो भी साथ में सुसु के साथ बह जाए। जो बॉडी के लिए इंपॉर्टेंट है वो बॉडी में रहना चाहिए। अगर आप बहुत ज़्यादा पानी पी रहे हो तो आपकी बॉडी के हेल्दी मिनरल्स भी फिर बाहर जाना स्टार्ट कर देंगे। सो डायूरेसिस मतलब क्या होता है कि यूरिन प्रोडक्शन बहुत ज़्यादा होना, लेकिन एंटी डायूरेसिस मतलब कम यूरिन बनाना। कैसे हम कम यूरिन बनाएंगे मैम? हम पानी को रीअब्जॉर्ब कर लेंगे तो ज़्यादा सुसु नहीं लगेगी, हमारा टिश्यू ज़्यादा से ज़्यादा पानी रीअब्जॉर्ब कर लेगा। और ये कैसे होता है? ये होता है वेसो कंस्ट्रिक्शन की मदद से, यानी कि आपके ब्लड वेसल्स एकदम से प्रेस हो जाते हैं। ब्लड वेसल प्रेस होने के वजह से आपका ब्लड एकदम प्रेशर में किडनी के पास जाता है, एकदम प्रेशर में किडनी के पास जाता है तो पूरा फिल्ट्रेशन होता है, पूरा रीअब्जॉर्प्शन होता है। और एडीएच हार्मोन की वजह से आपके जो पीसीटी और डीसीटी वाले रीजन है, यानी कि हमने पढ़ा था ना नेफ्रॉन में, ये देखो ये अपना पीसीटी वाला रीजन होता है, फिर ऐसा अपना डीसीटी वाला रीजन होता है, यस ये अपना डीसीटी वाला रीजन है, ये अपना लूप ऑफ हेनले है, ये अपना बोमेन्स कैप्सूल है, ये अपना ग्लोमेरुलस है, यस एवरीबडी। और या यहाँ से अपना ऐसे कलेक्टिंग डक्ट निकलता है, ये अपना कलेक्टिंग डक्ट है, यस। तो एंटी डायूरेटिक हार्मोन की वजह से आपके पीसीटी और आपके डीसीटी में मैक्सिमम वाटर रीअब्जॉर्प्शन स्टार्ट हो जाता है। क्या स्टार्ट हो जाता है? मैक्सिमम वाटर रीअब्जॉर्प्शन। और इसी को हम बोलते हैं वेसोप्रेसिन एंड वेसो कंस्ट्रिक्शन, यानी ब्लड वेसल्स को कॉन्ट्रैक्ट करके आपके जो ब्लड वेसल्स है उनको हम कॉन्ट्रैक्ट करके क्या करते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा ब्लड किडनी के पास भेजते हैं ताकि ज़्यादा से ज़्यादा रीअब्जॉर्प्शन हो सके, ज़्यादा से ज़्यादा क्या हो सके, रीअब्जॉर्प्शन हो सके। ओके ऑल राइट। तो अभी देखो आगे क्या हुआ है, एडीएच क्या करता है, आपके पिट्यूटरी ग्लैंड से एडीएच हार्मोन बना। ये एडीएच हार्मोन क्या करेगा, ये एडीएच हार्मोन आपके सेल्स को, एडीएच मेक्स, एक मिनट रुको, हाँ ये एडीएच हार्मोन क्या कर रहा है, ADH makes the cells in the wall of collecting ducts permeable to water। यानी कि अभी हमने जो नेफ्रॉन का स्ट्रक्चर बनाया, ये देखो, आ, हाँ ये देखो, ऐसा मैं आपको नेफ्रॉन का स्ट्रक्चर इधर पे बना के दे रही हूँ। पीसीटी, डीसीटी, कलेक्टिंग डक्ट। हाँ, तो ये एडीएच हार्मोन क्या करता है, ये एडीएच हार्मोन जो है ये हमारे कलेक्टिंग डक्ट वाले रीजन को ज़्यादा से ज़्यादा वाटर रीअब्जॉर्ब करने में हेल्प करता है। And due to this water moves from tubular fluid into tissue fluid. तो देखो यहाँ पे ये आपका क्या है, ये आपका लूप ऑफ हेनले है। लूप ऑफ हेनले के पास क्या बनाया था हमने, अपना वासा रेक्टा बनाया था। क्या बनाया था इधर, वासा रेक्टा बनाया था। ये आपका ब्लू वाला वासा रेक्टा है।
तो इधर पे आपका काउंटर करंट मैकेनिज्म चल रहा था। क्या चल रहा था इधर पे? काउंटर करंट मैकेनिज्म चल रहा था, यानी कि आपके लूप ऑफ हेनले से सॉल्ट निकल रहा है और डिसेंडिंग लूप ऑफ हेनले से वाटर निकल रहा है। ये वाटर जो टिश्यू में फैला हुआ है, ये वाटर बच्चों जो टिश्यू में फैला हुआ है, ये वाटर कौन रीअब्जॉर्ब कर लेगा? कलेक्टिंग डक्ट रीअब्जॉर्ब कर लेगा और इस वाटर को वापस पीछे भेज देगा। तो एडीएच हार्मोन क्या करता है? ADH hormone actually collecting duct में, कलेक्टिंग डक्ट का जो मेम्ब्रेन है इधर पे वो ऐसे कुछ वाटर पोरिन प्रोटीन्स बना देता है। क्या बनाता है? एक्वापोरिन प्रोटीन्स बनाता है। एक्वापोरिन प्रोटीन, ये एक्वापोरिन प्रोटीन क्या करेगा? पोरिन मतलब होल्स, एक्वा मतलब वाटर, यानी कि आपके मेम्ब्रेन में, आपके मेम्ब्रेन में छोटे छोटे ऐसे होल्स बनते हैं जिसकी मदद से वाटर वापस से अंदर एंट्री लेने लग जाता है। मतलब जो वाटर बाहर टिश्यू में घूम रहा था, ये वाटर किधर से आया था? डिसेंडिंग लिम्ब से आया था, डिसेंडिंग लूप ऑफ हेनले से आया था। ये वाटर आपके कलेक्टिंग डक्ट में वापस रीअब्जॉर्ब होने लग जाता है। So due to this water moves from tissue tubular fluid into tissue fluid, making the urine concentrated. Okay, uh, collecting duct becomes more permeable, so due to this water moves from tubular fluid into tissue fluid. अच्छा, कलेक्टिंग डक्ट का वाटर, पहले कलेक्टिंग डक्ट ने वाटर एब्जॉर्ब किया, अब कलेक्टिंग डक्ट वाटर एब्जॉर्ब करने के बाद क्या करेगी? ये अपने ही वाटर को बाहर छोड़ेगी, ये अपने ही वाटर को बाहर छोड़ेगी, यानी कि पहले पानी को लेगी, अच्छे से सॉल्ट्स को वॉश करेगी और फिर अपने ही पानी को ये बाहर छोड़ देगी, ताकि यूरिन जो है, अभी यहाँ से जो फाइनल यूरिन निकलने वाली है, ये देखो इधर से आपका जो फाइनल यूरिन निकलने वाला है, ये फाइनल यूरिन आपका कैसा हो? कॉन्सेंट्रेटेड हो। कॉन्सेंट्रेटेड मतलब क्या होता है? इसमें पानी की मात्रा कम हो, इसमें पानी की मात्रा कम हो। तो पानी की मात्रा कम कैसे होती है? क्योंकि आपका कलेक्टिंग डक्ट से बहुत सारा वाटर बाहर आ जाता है। कलेक्टिंग डक्ट से बहुत सारा वाटर क्या होता है? बाहर आ जाता है, टिश्यू में आ जाता है। पहले कलेक्टिंग डक्ट वाटर लेता है, सॉल्ट्स को अच्छे से वॉश करता है, फिर वाटर बाहर आ जाता है और सिर्फ सॉल्ट आगे जाता है। और ये सॉल्ट में से भी जो आपका यूरिया है, ये यूरिया वापस से आपके हेनलेज लूप के पास जाके जमा हो जाता है। तो cells in the wall of deep medullary part of collecting duct are permeable to urea. अभी देखो आपका कलेक्टिंग डक्ट क्या करता है? यूरिया भी परमिएट, परमिएबल करता है, यानी ये अपने ट्यूब से यूरिया भी बाहर निकाल सकता है। अब इस यूरिया का क्या करें, इधर से ये जो यूरिया निकल रहा है, ये यूरिया आपके लूप ऑफ हेनले के पास जाके जमा हो जाएगा और वहां पे जाके ये बहुत सारा सॉल्ट एक साथ जमा कर देगा। So as concentrated urine flows through it, urea diffuses from urine into tissue fluid and from tissue fluid into tubular fluid flowing through the thin ascending limb of loop of Henle. मतलब क्या बोला गया है कि यहाँ से जो आपका यूरिया बाहर आ रहा है, ये देखो ये आपका लूप ऑफ हेनले है, ये आपका डीसीटी है, देखो ये आपका डीसीटी है और इधर से समझो आपका कलेक्टिंग डक्ट बन रहा है, ऐसे कलेक्टिंग डक्ट बन रहा है। तो इधर से जो यूरिया निकल रहा है, ये यूरिया किधर जा रहा है? ये यूरिया जा रहा है आपके लूप ऑफ हेनले के पास, ये यूरिया लूप ऑफ हेनले के पास जा रहा है और लूप ऑफ हेनले से ये किधर जा रहा है? असेंडिंग लिम्ब के पास। किसके पास जा रहा है ये? असेंडिंग लिम्ब के पास जा रहा है। तो यानी कि यूरिया कलेक्टिंग डक्ट से निकल के टिश्यू में आया, फिर टिश्यू से निकल के ये वापस से ट्यूब में गया। ओके, सो As concent-, uh, it, uh, urea diffuses from urine into tissue fluid and from tissue fluid into tubular fluid through ascending limb of loop of Henle. This urea cannot pass out from tubular fluid while flowing through six, thick segment of ascending limb and DCT and cortical portion of collecting duct due to impermeability for it in these regions. तो मतलब क्या बोला गया है कि यहाँ पे जो यूरिया आता है वो यूरिया इधर ही जम, जम जाता है, वो यूरिया इधर ही जम जाता है क्योंकि ये यूरिया बाहर नहीं आ सकता क्योंकि ये बड़ा स्ट्रक्चर है और असेंडिंग लिम्ब से यूरिया बाहर नहीं आएगा, तो ये यूरिया इधर ही स्टोर हो जाता है, यानी कि यहीं पर आपको सॉल्ट की मात्रा ज़्यादा देखने को मिलती है जिसको हम बोलते हैं counter multiplier system. This urea can not pass out. So however while following, sorry, while flowing through collecting duct, water reabsorption is operated under the influence of ADH. क्या बोला गया हमको इधर पे कि जब आपका वाटर कलेक्टिंग डक्ट से बाहर जाने वाला था उतने में ही हमने क्या किया, एडीएच हार्मोन बनाया, एडीएच हार्मोन की वजह से एक्वापोरिन बने और ये एक्वापोरिन की वजह से वाटर मॉलिक्यूल बाहर आ गया, यानी कि हमारी यूरिन कॉन्सेंट्रेटेड हो गई। ये जो वाटर आगे आगे भाग रहा था इस वाटर को क्या किया हमने, बाहर फेंक दिया, इस वाटर को हमने बाहर फेंक दिया। Okay, all right. Due to this, urea concentration increases in tubular fluid and same urea again diffuses into tissue fluid. तो अब इसके वजह से क्या हो रहा है, आपका जो यूरिया कॉन्सेंट्रेशन है वो ट्यूब में ज़्यादा हो गया है। ये देखो इधर पे आपका यूरिया स्टोर हो गया है, तो अब ट्यूब में जो यूरिया ज़्यादा हुआ था ये यूरिया वापस से टिश्यू में ही बाहर आएगा। ओके, तो thus same urea is transferred between segment of renal tubule and tissue fluid of inner medulla. तो ये यूरिया इधर के इधर ही जंपिंग जपांग खेलते रहता है, क्या करते रहता है, इधर के इधर ही जंपिंग जपांग खेलते रहता है। This is called urea recycling. मतलब जो यूरिया आपका बाहर निकलने वाला था, जो यूरिया हमने बाहर निकाल के फेंक दिया था ऑलमोस्ट, वही यूरिया वापस टिश्यू में आया और टिश्यू से वापस से वो ट्यूब में चला गया। फिर ट्यूब से वापस वो कलेक्टिंग डक्ट के पास आएगा, कलेक्टिंग डक्ट से वापस वो टिश्यू में आएगा और टिश्यू से वापस वो ट्यूब में जाएगा। तो ये साइकिल चलते रहता है, इसीलिए इसको बोलते हैं रिसाइकलिंग। ज़्यादा यूरिया बाहर यूरिन के थ्रू नहीं जाता है, ये यहाँ से आपका यूरिया नहीं निकलता है। ओके, यूरिया अंदर ही अंदर रिसाइकल हो जाता है। Operated for more and more water reabsorption from tubular fluid and thereby excreting small volume of concentrated urine. तो क्या बोला गया हमको इधर पे कि ज़्यादा से ज़्यादा वाटर हमने रीअब्जॉर्ब कर लिया, ज़्यादा से ज़्यादा वाटर हमने रिटेन कर लिया, तो अब जो सुसु निकलेगी उस सुसु में पानी कम और सॉल्ट ज़्यादा होगा। Osmotic gradient is essential. Gradient यानी कि बैलेंस, ऑस्मोसिस बैलेंस करना बहुत ज़रूरी है किडनी में specially for water reabsorption in counter current multiplier system. Counter current multiplier system मतलब क्या होता है, लूप ऑफ हेनले के साथ साथ, लूप ऑफ हेनले के साथ साथ आपका जो ये वेसल सिस्टम है, यानी कि आपके ये जो वासा रेक्टा है, इन वासा रेक्टा से भी क्या हो रहा है, इन वासा रेक्टा से भी आपके सॉल्ट्स निकल रहा है और आपके कलेक्टिंग डक्ट से भी सॉल्ट आ रहा है, आपके कलेक्टिंग डक्ट से भी सॉल्ट आ रहा है, तो इसकी वजह से यूरिया मल्टीप्लाई हो रहा है। इसीलिए इसको हम क्या बोलते हैं, काउंटर करंट मल्टीप्लायर सिस्टम, यानी अलग अलग ट्यूब से, वासा रेक्टा से, कलेक्टिंग डक्ट से, लूप ऑफ हेनले से सॉल्ट जमा होते जा रहा है। सो काउंटर मल्टीप्लायर, काउंटर यानी अपोजिट, मल्टीप्लायर यानी कि addition. So this osmotic gradient is maintained by by vasa recta by operating counter current exchange system. तो इधर पे क्या हो रहा है, आपका एक्सचेंज हो रहा है, यानी कि कलेक्टिंग डक्ट से हम यूरिया ले रहे हैं, बदले में हम कलेक्टिंग डक्ट को वाटर दे रहे हैं। Okay, so this is counter current exchange mechanism. Blood that, sorry, vasa recta also have descending and ascending limbs. तो क्या बोला गया हमको इधर पे, वासा रेक्टा के पास भी दो लिम्स होती है, as you call, you all can see it over here very clearly. ये देखो वासा रेक्टा के अंदर दो आपका ये होता है, क्या होता है, vasa recta have descending and ascending limbs. So blood that enters the descending limb of vasa recta has normal osmolarity of about 300 milliosmolar. तो इधर देखो जो ब्लड आपके वासा रेक्टा में एंटर कर रहा है उसका ऑस्मोलैरिटी कितना है, 300 मिली ऑस्मोलार। एंड जैसे जैसे ये फ्लो करेगा वैसे वैसे ये ज़्यादा ज़्यादा कॉन्सेंट्रेटेड हो जाता है, क्योंकि इसमें सॉल्ट ऐड हो जाता है, यूरिया ऐड हो जाता है, दुनिया भर की पंचायत सब कुछ ऐड हो जाती है। And you because of sodium chloride and urea molecules diffuse from tissue fluid into blood and water diffuse from blood into tissue fluid. So due to this blood becomes more concentrated. देखो अंदर नमक ज़्यादा बचा है, पानी तो हमने सारा का सारा बाहर निकाल लिया, तो यूरिन आपका कैसा हो जाएगा, कॉन्सेंट्रेटेड यूरिन हो जाएगा, यानी पानी कम बचेगा। And due to this sodium chloride and urea molecules diffuse both from blood to tissue fluid and water from tissue fluid to blood. ये मैं आपको बार बार बता रही हूँ। क्या बोला गया इधर पे, जब आपका सॉल्ट ज़्यादा जमा हो जाएगा तो the urea molecules will diffuse from blood to tissue fluid. आपके वासा रेक्टा से सारी चीज़ें निकल के टिश्यू में मिक्स हो जाएंगी। And water from tissue fluid to blood, और आपके टिश्यू में जो ब्लड है वो सारा का सारा ब्लड किधर चला जाएगा, सारा का सारा ब्लड आपके लूप ऑफ हेनले में चला जाएगा। So this mechanism helps to maintain osmotic gradient reaction so as to reabsorb water to maximum capacity. Loop of Henle are longer in desert mammals. तो देखो लूप ऑफ हेनले का क्या काम है बेटा, मैं आपको फिर से बता रही हूँ। असेंडिंग लूप ऑफ हेनले का काम है सॉल्ट का बैलेंस करके रखना, डिसेंडिंग लूप ऑफ हेनले का काम है वाटर का बैलेंस बना के रखना। इसको बोलते हैं osmoregulation, सॉल्ट एंड वाटर का बैलेंस। और ये बैलेंस ज़्यादातर कैमल्स में देखा जाता है, यानी ह्यूमंस में भी होता है, सब में होता है। कैमल्स के पास बड़ा लूप ऑफ हेनले होता है क्योंकि उनको ज़्यादा पानी स्टोर करके रखना है, क्योंकि वो डेजर्ट एरिया में रहते हैं। अब कैमल्स अपना पूरा पानी रीस्टोर कर लेते हैं, पूरा पानी वो वापस से रीअब्जॉर्ब कर लेते हैं, तो उसके वजह से उनकी जो यूरिन होती है वो एकदम थिक होती है, एकदम पेलेट के जैसे होती है। कैसे होती है? पेलेट के जैसे होती है, चिपचिपी यूरिन होती है, अपनी जैसी पतली पानी की जैसी सुसुनी होती है। यस एवरीबडी, तो देखो इधर पे हमने क्या देखा था, प्रॉक्सिमल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल में क्या क्या एब्जॉर्ब हो रहा है। मैं ये चौथी बार आपको चार्ट दिखा रही हूँ। डिस्टल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल में क्या क्या रीअब्जॉर्ब हो रहा है, असेंडिंग लिम्ब में क्या अब्जॉर्ब हो रहा है, कलेक्टिंग डक्ट का क्या काम है, एटसेट्रा एटसेट्रा। यहाँ पे एक एक और चीज़ जो आपको मुझे बतानी है वो है juxta medullary cells. Juxta medullary cells क्या होते हैं? जो आपके आर्टेरियोल्स के जस्ट मेम्ब्रेन में प्रेजेंट होते हैं। ये देखो, ये है आपके जक्स्टा ग्लोमेरुलर सेल्स, यानी कि ये आपके आर्टिफिशियल आर्टरी के बाउंड्री में प्रेजेंट है। किधर प्रेजेंट है? आर्टरी के बाउंड्री में। कुछ कुछ बच्चों को मैक्यूलर डेंसा का मीनिंग भी नहीं समझा था, तो ये देखो, ये है अपना मैक्यूलर डेंसा, यानी कि आपके आर्टेरियोल्स और आपके आर्टरीज के बीच का स्ट्रक्चर। यस एवरीबॉडी, ओके। तो यहाँ पर देखो रीअब्जॉर्प्शन कैसे हो रहा है। रीअब्जॉर्प्शन होने के बाद जो भी चीज़ें बची हैं वो जाती हैं आपके ट्यूबुलर सेक्रीशन में। यस एवरीबॉडी, तो अभी इधर पे आपको एक रिपोर्ट प्रिपेयर करने बोली गई है। रजिस्ट्रेशन नंबर समझो हम इधर पे लिखते हैं वन वन वन। यहाँ पे डॉक्टर का नाम आप अपना लिख सकते हैं। Okay, this is just a fun activity. यहाँ पे हम एज लिख सकते हैं, किधर गया अपना एज, हाँ यहाँ पे अपना एज लिख सकते हैं। यहाँ पे पेशेंट का नाम लिख सकते हैं। पेशेंट का नाम क्या लिखूँ मैं, पेशेंट का नाम यहाँ पर मैं लिख देती हूँ सुल्ताना। एज कितना लिखेंगे, ट्वेंटी फोर। रेफरेंस किसने रेफर किया है, समझो एक्स वाई जेड डॉक्टर ने रेफर किया है। एक फ्रेंड बोलता है मेरे फ्रेंड के पास जाके चेकअप करा लो, तो आप यूरिन सैंपल चेक करते हो, फिजिकल डायग्नोसिस करते हो। उसका कलर, यूरिन का कलर वाइट नहीं रहता है, हल्का सा येलो रहता है, सो पेल येलो। फिर यूरिन का अपीयरेंस, यूरिन मट्टी जैसी दिखाई दे रही है या पा-, पानी के जैसी, so it is looking clear. Then इसका डिपॉजिट, आपको कोई पर्टिकुलर शुगर या कुछ देखने को मिल रहा है क्या यूरिन में? नो, डिपॉजिट्स आर एब्सेंट। कैसे रिएक्ट, पीएच रहता है इसका, एसिडिक पीएच रहता है, स्पेसिफिक ग्रेविटी यानी सॉल्ट की वजह से यूरिन पानी से थोड़ा सा हैवी होता है। इसमें प्रोटीन नहीं है, शुगर नहीं है, शुगर नहीं है, सॉल्ट पैंट, ये अपना बाइल, बाइल सॉल्ट नहीं है, बाइल पिगमेंट नहीं है, अकॉल्ट ब्लड नहीं है। यानी कि इसका रिजल्ट कैसा आया है, the genes are result, the observation is result. Okay, so यहाँ तक का टॉपिक आई होप आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। अब इसके आगे का जो टॉपिक है थोड़ा सा टीडियस है, जहाँ पे हम पढ़ने वाले हैं कॉम्पोजिशन ऑफ यूरिन। उसमें हम एडीएच हार्मोन, रास सिस्टम का मैकेनिज्म देखेंगे कि एडीएच एग्जैक्टली कैसे काम करता है, रास मैकेनिज्म एग्जैक्टली कैसे काम करता है। एनसीईआरटी वाला चैनल अभी तक ज्वाइन नहीं किया है तो किस चीज़ का वेट कर रहे हो, फटाफट नीट का चैनल ज्वाइन करो। नीट के चैनल का नाम है gyanlab एनसीईआरटी और टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करो। अगर लिंक से टेलीग्राम ग्रुप ओपन नहीं हुआ तो टेलीग्राम ग्रुप को पहले इंस्टॉल करो, टेलीग्राम को प्ले स्टोर पे जाके, फिर उस पर सर्च करो gyanlab, आपको थर्टीन पॉइंट सिक्स के वाला जो ग्रुप मिलेगा वो ग्रुप आपको ज्वाइन करना है। ओके, क्यों ज्वाइन करना है टेलीग्राम ग्रुप? क्योंकि यहाँ पर आपको सारे के सारे फ्री नोट्स ऑलरेडी प्रोवाइड किए गए हैं, चैट में पिंड है। ओके, तो आई होप आपको ये वीडियो देखने में मजा आया होगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना, फ्रेंड्स के साथ शेयर कर देना, चैनल पे न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। All the best everybody, take care, see you soon. बहुत सारा पार्ट हमने इस चैप्टर का खत्म कर दिया, सिर्फ दो टॉपिक बचा है, वो भी हम फटाफट से करके खत्म करेंगे। चलो bye bye, all the best, take care, thank you.